नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्नसेन भारती। आज हम बात करेंगे वाहनों में क्यों लगाया जाता है लाल और पीली टेप, जानिए इसके क्या क्या है फायदे। बिहार में इन दिनों वाहनों की जांच बहुत ही तेज़ी से हो रही है। एक तो इन दिनों शराबबंदी को लेकर वाहनों की जांच की जा रही है, तो वहीं दूसरी दूसरा कारण है सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए प्रदेश में कड़ाके की ठंड पड़ रही है और ऐसे में कोहरे के दौरान वाहनों की सुरक्षा को लेकर जांच किया जा रहा है। ऐसे में आपके दिमाग में यह चल रहा होगा कि आखिर कोहरे के कारण से वाहनों की जांच क्यों हो रही है, इसका क्या मतलब है। तो आगे हम आपको इस वीडियो में इसी के बारे में जो है विस्तार से बताएंगे। इस पूरे मामले को लेकर परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने सभी जिला पदाधिकारियों को निर्देश जारी कर दिया है कि इसमें उन्होंने कहा है कि पूर्व के वर्षों में ठंड के महीनों के कारण एवं धुंध के दौरान सड़क दुर्घटनाओं को देखते हुए विशेष एहतियात की जरूरत है। इसको लेकर लोगों को जागरूक भी किया जाएगा। बिहार सरकार इस विषय में जागरूकता फैलाने के लिए क्या कर रही है यह तो किसी से छिपा हुआ नहीं है, लेकिन परिवहन विभाग ने इसको लेकर एडवाइजरी जारी जरूर कर दी है, जिसमें पथ निर्माण विभाग, ग्रामीण कार्य विभाग, एनएचआई एवं सभी जिला सड़क सुरक्षा समिति अध्यक्ष को आवश्यक कार्रवाई करने की बात जो है कही गई है। इसमें यह भी कहा गया है कि सड़क सुरक्षा को लेकर निर्धारित सभी मानकों के अनुरूप लेन मार्किंग करना, चेतावनी चिन्ह, मार्कर, रिफ्लेक्टर टेप लगाने आदि कार्य किए जाएंगे। साथ ही लोगों से यह भी अपील की गई है कि कोहरे में यथासंभव यात्रा करने से बचें, इंडिकेटर का लगातार प्रयोग करें, घने कोहरे में सड़क पर दाईं तरफ पेटेंट रोड मार्क और डिवाइडर के आधार पर आगे बढ़ें, वाहनों पर रेडियम स्टिकर जरूर लगवाएं, वाहनों में फॉग लाइट जरूर लगवाएं। ये जो है एडवाइजरी सरकार की तरफ से जारी कर दी गई है। रात के समय अगर आप गाड़ी चला रहे हैं तो इस दौरान वाहन नज़र नहीं आती है, इस कारण से एक्सीडेंट होने की संभावना बढ़ जाती है। ऐसे में अगर नंबर प्लेट के साथ आगे और पीछे एक चमकीले टेप को लगाया चमकीले टेप लगाया जाएगा तो रात को हेडलाइट की रोशनी पड़ेगी तो टेप चमकने लगेगी और आभास हो जाएगा कि आगे कोई गाड़ी है और चलाने वाला सतर्क हो जाएगा। इसलिए अब auto rickshaw, e rickshaw, e cart, तिपहिया और ट्रॉली यानी कि ट्रैक्टर ट्रॉली सहित सभी वाहनों में रेट्रो रिफ्लेक्टर यानी कि चमकीला टेप लगाना अनिवार्य कर दिया गया है। अगर किसी वाहन में चमकीला टेप नहीं लगा हो तो वाहन के मालिक पर चालान कटेगा और साथ ही साथ भविष्य में ऐसे वाहनों को फिटनेस प्रमाण पत्र भी जारी नहीं किया जाएगा। बताया गया है कि वाहनों में रिफ्लेक्टर टेप लगवाना सुरक्षा के लिहाज से बेहद ज़रूरी है। आप अभी भी अपनी गाड़ी में इस रिफ्लेक्टर टेप को लगवा सकते हैं और किसी भी तरह की अनहोनी से बचा जा सकता है और साथ साथ पुलिस की भी किसी तरह की परेशानी आपको नहीं करेगी। ऐसे में खास करके अगर हम रिफ्लेक्टर टेप की बात करें तो कोहरे में जो है यह काफ़ी प्रभावशाली है, क्योंकि कोहरे में धुंध ज़्यादा होने के कारण पास की गाड़ियां भी नहीं पता चल पाती है कि कौन सी गाड़ी है और ऐसे में एक्सीडेंट होने की संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा होती है। अब जो है एक तरह से कह लें कि राज्य सरकार के साथ केंद्र सरकार भी जो है रिफ्लेक्टर टेप लगवाने की बात कही है और कई ऐसे वीडियो जो है हमारे सामने आए थे जिसमें कि एक के बाद एक गाड़ियां जो है एक दूसरे से टकराती हुई गई कोहरे के समय में। ऐसे में रिफ्लेक्टर टेप लगाना हमारे जान के लिए भी उतना ही लाभकारी है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।